Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज फ्रेंड आपको इस वीडियो में बताएंगे कुछ शेयर की अपडेट और दोस्तों F I and D I की एक्टिविटी। तो पहला शेयर है cochin shipyard. आज इस शेयर में टू पॉइंट सिक्स परसेंट की गिरावट देखने को मिली। वहीं इस शेयर में लास्ट वन मंथ में चौबीस परसेंट का आपको करेक्शन देखने को मिला है और लास्ट सिक्स मंथ में देखेंगे तो अभी भी एक सौ तेईस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला है दोस्तों। तो फ्रेंड इसकी हाई से देखेंगे आपको इसमें तीस परसेंट की गिरावट देखने को मिल चुकी है, जबकि दोस्तों लास्ट सिक्स मंथ में शेयर में दो सौ चौबीस परसेंट का धमाकेदार रिटर्न देखने को मिला था। लॉन्ग टर्म निवेशकों के लिए ये काफी अच्छा मौका है फ्रेंड इस में हर दस परसेंट की गिरावट में बाय करने के लिए। आज इस में कारोबार अठारह लाख क्वांटिटी का हुआ है, वहीं बयालीस परसेंट की डिलीवरी क्वांटिटी देखने को मिल रही है, जो फ्रेंड काफी अच्छी है। फ्रेंड शेयर का आर एस I thirty का देखने को मिला है और फ्रेंड कल आपको बताया था सेम है फ्रेंड अभी आपको और भी करेक्शन देखने को मिल सकता है। एक है आठ सौ पचानवे के लेवल दोस्तों, इसमें आप पहली बाइंग कर सकते हैं। वहीं सेकंड बाइंग दोस्तों आपको इसमें सेकंड सपोर्ट काफी नीचे देखने को मिल रहा है, एक है छह सौ तिरासी के लेवल पे। तो दोस्तों फर्स्ट बाइंग आपको एक है आठ सौ पचानवे के लेवल पे करनी है और सेकंड बाइंग एक है छह सौ तिरासी के लेवल पे करनी है, वो भी दोस्तों लॉन्ग टर्म निवेशकों को। क्योंकि फ्रेंड डिलीवरी क्वांटिटी काफी अच्छी देखने को मिल रही है, तो फ्रेंड किसी भी लेवल से इसी में आपको बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। लेकिन वैल्यूएशन वाइज देखेंगे तो फ्रेंड शेयर आपको अभी भी महंगा देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट शेयर है mazagon dock. आज इस शेयर में one point eight nine percent की गिरावट देखने को मिली, जो कल इस शेयर में फ्लैट रिटर्न देखने को मिल रहा था। वहीं दोस्तों एक परसेंट तक की तेजी भी देखने को मिली थी और इस शेयर में लास्ट वन मंथ में बीस परसेंट का करेक्शन हुआ है। वहीं लास्ट सिक्स मंथ में देखेंगे तो अभी भी एक सौ दो परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न देखने को मिला है। फ्रेंड जब भी इन स्टॉक में तेजी आती है तो काफी अच्छी तेजी देखने को मिलती है। काफी टाइम तक से दो हज़ार की रेंज में ट्रेड किया था, जो आपको बताया भी था, और दो हज़ार के बाद शेयर ने फिर आपको लगभग दोस्तों छह हज़ार के लेवल के करीब तक गया था दोस्तों। वहीं लास्ट सिक्स मंथ में देखेंगे तो आपको एक सौ पचहत्तर परसेंट का धमाकेदार रिटर्न बना दिया है और इससे में करेक्शन अभी तक छब्बीस परसेंट का देखने को मिला है। और कल मैंने आपको एनालिस्ट की दोस्तों राय भी बताई थी, ज़्यादातर एनालिस्ट दोस्तों इसी में बेरिश नजर आ रहे हैं और इसी में आपको और भी करेक्शन देखने को मिल सकता है, जो आप कल वाली वीडियो जाके देख सकते हैं। इससे का R S I thirty seven का देखने को मिला है और इस शेयर में भी आपको डेथ क्रॉसओवर देखने को मिला है। तो अब अभी शेयर में आपको और भी करेक्शन देखने को मिल सकता है और आपको इस शेयर में तीन या आठ सौ इकतालीस से पहले नहीं बाय करना, शेयर में आपको और भी करेक्शन देखने को मिल सकता है। वो भी इस लेवल पे लॉन्ग टर्म निवेशक ही बाय करें या फिर शेयर में बाउंस बैक होने दे तब बाय करें। नेक्स्ट शेयर है kpi green energy. आज इस शेयर में three point twenty two percent की गिरावट देखने को मिली, जो दोस्तों अब इस शेयर में गिरावट आपको काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। लास्ट वन मंथ में देखेंगे तो लगभग आठ परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। वहीं लास्ट सिक्स मंथ में लगभग दोस्तों गिरावट में ही रिटर्न आ गया इसका, जो फ्रेंड काफ़ी अच्छी रिटर्न बना के दी इस कंपनी ने। लास्ट एक साल में देखेंगे तो एक सौ पचासी का धमाकेदार रिटर्न बना के दिया था इस कंपनी ने। वहीं दोस्तों दो सौ अड़तालीस परसेंट तक का रिटर्न देखने को मिला था। अब इसके हाई से सत्रह परसेंट की गिरावट देखने को मिली है। दोस्तों इससे का आर एस आई छत्तीस का देखने को मिल रहा है और शेयर में आपको और भी गिरावट देखने को मिल रही है। कल आपको बताया था शेयर आठ सौ अट्ठासी के नीचे आते हैं तो आठ सौ अट्ठावन तक आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है और दोस्तों तकरीबन उसी लेवल तक आ गया था शेयर। तो फ्रेंड इस शेयर का ये मजबूत सपोर्ट देखने को मिला है आठ सौ अट्ठावन का। अगर शेयर इसके नीचे गया तो आपको इसमें उसके बाद दोस्तों भारी गिरावट देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट सपोर्ट इसका दोस्तों काफी नीचे जाकर देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट सपोर्ट इसका आठ सौ तैंतीस के लेवल पे देखने को मिल रहा है। तो शॉर्ट टर्म निवेशक अभी इससे से फ्रेंड दूरी बना के रखें, लेकिन लॉन्ग टर्म निवेशक इसी में दोस्तों बाय कर सकते हैं। जल्दी से में आपको बेहतरीन तेजी देखने को मिल सकती है, जैसे फ्रेंड लास्ट टाइम भी शेयर में काफी अच्छी रैली देखने को मिली थी। अब बात करते हैं एफ I की एक्टिविटी की। तो आज एफ I ने तीन हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ का बाय किया है, जो कल इन्होंने एक हज़ार तीन सौ सैंतालीस करोड़ का सेल किया था। तो दोस्तों फिर से एफ I ने बाइंग स्टार्ट कर दी है, एक दिन सेल करके ही सेकंड डे बाय किया है। वहीं डी I जी ने दोस्तों आज दो हज़ार छह सौ नब्बे करोड़ का बाय किया है। तो फ्रेंड आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट अपडेट इस चैनल पे मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा।